दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि हम हमारे पीसी या फिर लैपटॉप की स्क्रीन है वो कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। आखिरकार वो कौन सा best screen record software है जिसकी मदद से हम हमारे पीसी की स्क्रीन है वो रिकॉर्ड कर सकते हैं। देखिए साथियों, इससे पहले मैंने एक video बनाया था जिसके अंदर मैंने आपको पांच best PC screen record software के बारे में मैंने आपको बताया था। अगर आपने वो video नहीं देखा है तो वो आप video देख लीजिएगा, उस video का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। लेकिन आज की इस video के अंदर मैं आपको एक ऐसे बेस्ट सॉफ्टवेयर के बारे में बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपने पीसी या फिर लैपटॉप की स्क्रीन है वो रिकॉर्ड कर सकते हो। तो video को शुरू से लेकर लास्ट तक आप जरूर देखिए। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है Vijendra Singh और आप देख रहे हैं technical nunia ji. तो चलिए साथियों video को शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, काफी सारे साथियों ने मुझे बार बार कमेंट किया है कि सर आप अपने पीसी की जो स्क्रीन है वो किस सॉफ्टवेयर की मदद से रिकॉर्ड करते हो। तो मैं जिस सॉफ्टवेयर को यूज करता हूं साथियों, उस सॉफ्टवेयर का नाम है ZD Screen recorder. इस screen recorder का पूरा ट्यूटोरियल मैं आपको अपने पीसी की स्क्रीन पर ले जाकर आपको मैं दिखाऊंगा और इसको किस प्रकार से यूज करते हैं और किस प्रकार से इसमें स्पेशल जो इफेक्ट है रिकॉर्डिंग के समय अपन लगाते हैं, पूरी जानकारी मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए साथियों चलते हैं पीसी की स्क्रीन पर। लो फ्रेंड्स, अपन आ गए हैं अपने पीसी के स्क्रीन पर। यहाँ मैं आपको उस screen recorder software के बारे में बताने वाला हूं जिसकी मदद से मैं मेरे पीसी की स्क्रीन है वो रिकॉर्ड करता हूं। और फ्रेंड्स, इस screen recorder software की मदद से आप अपने पीसी या फिर लैपटॉप की जो स्क्रीन है वो फुल एचडी में आप रिकॉर्ड कर सकते हो। बिल्कुल छोटा सा ये सॉफ्टवेयर है। इस video के लास्ट के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा आखिरकार ये जो सॉफ्टवेयर है आप कहां से डाउनलोड कर सकते हो और इसे कैसे फुल एक्टिवेटेड आप कर सकते हो। देखिए साथियों, मैं जिस screen recorder software की बात कर रहा था उसका नाम है ZD Screen recorder. मैं ZD Screen recorder की मदद से ही अपने पीसी की स्क्रीन है वो रिकॉर्ड करता हूं। फिलहाल भी मैं उसी screen recorder की मदद से स्क्रीन है वो रिकॉर्ड कर रहा हूं। मैंने उसको पहले हाइड कर रखा है, चलिए मैं आपको उसको अनहाइड करके दिखाता हूं। तो आप यहाँ स्क्रीन पे देख सकते हो। चलिए जूम करके मैं आपको दिखाता हूं और जूम करके आपको दिखाता हूं और और जूम करके आपको मैं दिखाता हूं। इसका मतलब यह है कि इस screen recorder की मदद से अगर आप अपने पीसी या फिर लैपटॉप की कोई स्पेशल जगह को जूम करके दिखाना चाहते हो तो आप आसानी से है वो कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आप ड्रॉइंग टूल का यूज करोगे तो आप किसी एरिया को हाईलाइट कर सकते हो। अगर आप यहां देखोगे, मैं मान लीजिए इस एरिया को मैं हाईलाइट करना चाहता हूं, जूम करना चाहता हूं, तो दोनों काम मैं एक साथ यहाँ कर सकता हूं। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको इस screen recorder के कुछ स्पेशल फीचर है उसके बारे में बताता हूं। देखिए फ्रेंड्स, जब आप अपने पीसी या फिर लैपटॉप की स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हो तो उसी वक्त आप अपने वेब कैमरे की मदद से अपना खुद का वीडियो वो भी रिकॉर्ड कर सकते हो। कई बार आपने देखा होगा किसी video के अंदर कि पीसी की स्क्रीन भी आपको दिखाई दे रही है, उसी के साथ साथ जो क्रिएटर होता है उसका video भी उस स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। तो इसका मतलब ये है कि इस सॉफ्टवेयर की मदद से जब आप वेब कैमरा ऑन करोगे तो आपका video भी है साथ साथ में स्क्रीन रिकॉर्ड के समय है वो रिकॉर्ड हो जाएगा। ये आप आसानी से कर सकते हो, इसमें ये फैसिलिटी है।
आपको यहाँ मिल जाती है वेब कैमरे की। इसके अलावा जब आप अपना स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हो अपने पीसी या फिर लैपटॉप की, अगर आप स्क्रीन शॉट चाहते हो, कोई इमेज लेना चाहते हो अपने स्क्रीन की, तो आप आसानी से यहाँ से ले सकते हो। यहाँ पर कैमरे का ऑप्शन है, आपको यहाँ मिल जाता है। इसके अलावा साथियों यहाँ पर आपको ड्राइंग की काफी सारी फैसिलिटी है आपको यहाँ मिल जाती है। देखिए अगर लाइन अगर आप खींचना चाहते हो तो लाइन खींच सकते हो। इसके अलावा एरो आप खींचना चाहते हो तो एरो भी आप आसानी से यहाँ खींच सकते हो। इसके अलावा यदि रेक्टेंगल की आपको जरूरत पड़ जाती है कहीं पर तो आप रेक्टेंगल भी ले सकते हो। इसके अलावा राउंड अगर आपको करना हो कोई एरिया को तो आप राउंडेड आप यहाँ कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप कुछ हाथ से लिखना चाहते हो, जैसे आप कुछ लिखना चाहते हो इस तरह से लिख भी सकते हो, ठीक है, माउस की मदद से। इसके अलावा यदि आप किसी नंबर आप देना चाहते हो, मान लीजिए आप कोई ट्यूटोरियल बना रहे हो, वन टू थ्री आपको कहीं पे लगाना, तो देखिए मैं यहाँ पर वन लगाऊंगा, ये देखिए आप देख सकते हो मैं यहाँ पर सिलेक्ट करता हूँ साथियों, यहाँ पर मैंने वन यहाँ लगा दिया। चलिए यहाँ पर ये लगा दिया। चलिए यहाँ पर जैसे जैसे आप क्लिक करते जाओगे ना वैसे वैसे यहाँ पर बढ़ता जाएगा, ठीक है। ये देखिए फिलहाल ये आगे बढ़ रहा है। इस तरह से आप नंबरिंग कर सकते हो। अगर आप इसे मिटाना चाहते हो तो मैं एक बार इस पर राइट क्लिक करता हूँ, ये सारा मिट जाता है। अब राइट क्लिक करने से ये कैसे मिटा, देखिए यहाँ पर मैंने इसकी सेटिंग है साथियों वो कर रखी है, तो यहाँ पर मैं राइट क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर काफी ऑप्शन है आपको यहाँ दिखाई देंगे। देखिए साथियों यहाँ पर काफी सारे ऑप्शन है दिखाई देंगे। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन है right click to clear canvas, यानी जब अपन राइट क्लिक करेंगे तो ये ड्रॉइंग है वो क्लियर हो जाएगी, तो आप यहाँ से वो सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। चलिए अब इसकी कुछ स्पेशल सेटिंग है वो और आपको दिखा देता हूं साथियों। यहाँ पे देखिए यहाँ मैं सेटिंग पे क्लिक करता हूं, जनरल सेटिंग आती है। अब देखिए साथियों यहाँ पर आपको काफी सारी सेटिंग्स हैं आपको यहाँ दिखाई देंगे। सबसे पहले ये देखिए यहाँ पर जो अपने स्क्रीन की जो साइज है वो ये बता रहा है कि भी कितनी साइज के अंदर आप ये रिकॉर्डिंग है वो कर रहे हो। फिलहाल यहाँ से आप सिलेक्ट भी कर सकते हो, जितना आप चाहते हो अपने पीसी या लैपटॉप की स्क्रीन है वो रिकॉर्ड कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर देखिए एक रीजन फ्रेम आ रखा है। अब रीजन फ्रेम का मतलब आपको यहाँ बता देता हूँ। देखिए मैं यहाँ माउस को इधर उधर हिला रहा हूं तो एक एरिया आपको हाईलाइट हो रहा है, ठीक है। ये होता है रीजन फ्रेम, ठीक है। अगर आप इसे अनचेक कर देते हो ना तो आपको फुल स्क्रीन दिखाई देगी, नहीं कि कोई स्पेशल एरिया। देखिए मैंने इस, एक बार इसको जूम आउट कर देता हूं, ठीक है। अब यहां पर आपको कोई भी स्पेशल हाईलाइट आपको नहीं दिखाई दे रही, कोई एरिया नहीं दिखाई दे रहा, अपने पीसी की पूरी स्क्रीन है वो आपको एक साथ दिखाई दे रही है। अगर अपन किसी स्पेशल एरिया को दिखाना चाहते हैं जूम करके तो यहाँ पर जैसे जैसे मैं इसको जूम करूंगा, देखिए यहाँ पर स्पेशल एरिया आपको यहाँ दिखाई दे गया, इसी को अपन बोलते हैं रीजन फ्रेम, ठीक है। चलिए इसके अलावा कुछ और स्पेशल सेटिंग है साथियों। अगर आप यहाँ नीचे जाओगे, अब अगर मेरा ये माउस आप देख रहे हो तो देखिए माउस का आपको स्पेशल हाईलाइट आपको यहाँ दिखाई दे रही है। अगर मैं इस पर लेफ्ट क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आपको कुछ और ही दिखाई देगा, राइट क्लिक करता हूं तो तब आप इसका जो कलर है वो आपको कुछ और प्रकार का ही दिखाई देगा। तो यहाँ से देखिए हाईलाइट है, आप आसानी से देख सकते हो, जो भी कलर आप यहाँ चूज करना चाहते हो फ्रेंड्स वो कर सकते हो। जैसे आप अपने माउस को हिलाते हो लेफ्ट राइट ले जाते हो, क्लिक करते हो, राइट क्लिक का कौन सा इफेक्ट होना चाहिए, लेफ्ट का कौन सा इफेक्ट होना चाहिए, वो इफेक्ट है आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा यदि आप चाहते हो कि स्क्रीन रिकॉर्ड के समय मेरा जो चैनल है उसका लोगो भी मैं साथ साथ में रिकॉर्ड होता रहे, तो यहाँ से आप अपना जो लोगो है वो सेलेक्ट कर सकते हो। तो आपको अपने वीडियो एडिटिंग में लोगो लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन मैं अक्सर ऐसा करता नहीं हूं क्योंकि इसके खास रिजल्ट नहीं होते हैं। तो ये जो स्पेशल सेटिंग है साथियों कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा साथियों यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर ऑडियो का एक ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आपको दो फैसिलिटी मिलती है, एक तो वीडियो के साथ ऑटोमेटिक ऑडियो है वो रिकॉर्ड चाहते हो। अगर आप ये चाहते हो कि भी एक एम पी थ्री फाइल है वो अलग से रिकॉर्ड हो जाए और जैसे आप अपनी वीडियो स्टॉप करोगे तो एम पी थ्री अलग हो जाएगी और वीडियो है वो अलग हो जाएगा। हालांकि वीडियो के अंदर भी आपको आवाज है, वॉइस है, ऑडियो है आपको मिलेगा, लेकिन उसके अलावा आपको एम पी थ्री से एक अलग फाइल है आपको यहाँ मिल जाएगी साथियों। तो ये इसकी कुछ नॉर्मल सेटिंग थी। अगर आप इसे यूज करोगे एक दो बार तो आप आसानी से ये कर सकते हो, इसका इफेक्ट आप देख सकते हो। अगर आप वेब कैमरे की मदद से रिकॉर्ड आप कर रहे हो, स्क्रीन रिकॉर्ड के साथ साथ वेब कैमरे भी आपने ऑन कर रखा है, तो उसकी स्पेशल सेटिंग है साथियों, आप आसानी से यहाँ कर सकते हो। चलिए मैं इसको एक बार ऑफ करता हूं। अब मैं यहाँ पर इसकी शॉर्ट की की बात करता हूं फ्रेंड्स, ठीक है। शॉर्ट की जैसे मैं यहाँ पर मैंने जूम किया तो मैंने कीबोर्ड से कुछ की है वो प्रेस की है, तो ये शॉर्ट की है साथियों, आप आसानी से है वो लगा सकते हो अपने हिसाब से। तो इसके लिए आपको क्या करना है, देखिए ये सेटिंग पे जाना है, जूम करके आपको दिखाता हूँ। सेटिंग पे आपको जाना है, ठीक है। तो आप यहाँ देखोगे कॉन्फ़िगर हॉट कीज, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको काफी सारी शॉर्ट की है वो साथियों दिखाई देंगे। इन शॉर्ट की को आप अपनी आवश्यकता के अनुसार साथियों बदल सकते हो, जैसा कि मैंने यहाँ पर इसको चेंज कर रखा है, ठीक है। कुछ बाय डिफॉल्ट है और कुछ मैंने मैंने आवश्यकता के अनुसार इसको बदल दिया। अगर आप अपने कीबोर्ड से फंक्शन की है एफ एट दबाओगे तो आपकी जो स्क्रीन रिकॉर्ड है वो स्टार्ट भी हो जाएगी और स्टॉप भी हो जाएगी। अगर आप कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एफ एट दबाओगे तो आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो पॉज हो जाएगी कुछ समय के लिए, ठीक है। और फिर आप उसे रिज्यूम करना चाहते हो तो रिज्यूम भी हो सकती है। इसके अलावा देखिए यहाँ पर ड्राइंग का ऑप्शन आ रहा है, जैसे अपन ड्राइंग कर रहे हैं, हालांकि फिलहाल मेरा फंक्शन है वो काम नहीं कर रहा क्योंकि इसी सॉफ्टवेयर से मैं रिकॉर्डिंग है वो कर रहा हूं। तो यहाँ पर आप मेरा माउस ड्रैग करके आप देख रहे होंगे, यहाँ पर देखिए मैंने कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस डी मैंने दबा रखा है। अब जैसे ही मैं कंट्रोल प्लस शिफ्ट डी दबाऊंगा तो जो अपने ड्रॉइंग है वो हाईलाइट हो जाएगी। इसके अलावा जैसे मैं जूमिंग आउट और इनका मैं प्रयोग करता हूं या यूज करता हूं तो वो कैसे करता हूं, देखिए यहाँ पर मैं कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस एल प्लस वन में दबाता हूं तो आपको ये जूमिंग का इफेक्ट आपको दिखाई देता है। अगर मैं स्क्रीन को और बड़ा करके दिखाता हूं तो मैं कंट्रोल प्लस एट के साथ टू है वो प्रेस कर देता हूं, फिर फोर कर देता हूं, फिर थ्री कर देता हूं। तो आप भी अपने आवश्यकता के अनुसार साथियों ये जो शॉर्ट की है वो आसानी से आप यूज कर सकते हो। चलिए मैं इसको कैंसिल करता हूं। तो फ्रेंड्स ये तो थी इस स्क्रीन रिकॉर्ड की कुछ स्पेशल फीचर। अब देखिए साथियों फिलहाल तो ये जो स्क्रीन रिकॉर्ड है आपको मेरी स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा है। अगर मैं इसे हाइड करना चाहता हूं तो यहां से मैं इसको मिनिमाइज कर दूंगा तो ये आपको ये नहीं दिखाई देगा और ये केवल हमारे जो पीसी की जो टास्क बार है उसमें आपको यहाँ शो कर देगा। देखिए नीचे अगर आप देख रहे होंगे इस एरिया में तो यहाँ फिलहाल ये चल रहा है, तो इससे हमें ये पता लग जाता है कि फिलहाल हमारी जो रिकॉर्डिंग है वो चल रही है। अब मैं आपको ये बताता हूँ कि आखिरकार आपको ये डाउनलोड कहाँ से करना है। साथियों इसकी वेबसाइट पे आपको जाना है और वेबसाइट का नाम है ZD डॉट कॉम इस वेबसाइट पे आपको विजिट करना है। Z D soft dot com इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डायरेक्टली वहां से विजिट कर सकते हो। यहां पर आने के बाद देखिए साथियों, यहां पर आप यहाँ ट्राई it for free इस पर आपको क्लिक करना है और जैसे इस पर आप क्लिक करोगे तो यहां से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। देखिए कोई ज्यादा बड़ा सॉफ्टवेयर नहीं है, केवल आठ या नौ एम बी का ये सॉफ्टवेयर है, बहुत ही छोटा सॉफ्टवेयर है, लेकिन इसका रिजल्ट है बहुत ही अच्छा है। मैं शुरू से इसी स्क्रीन रिकॉर्ड को यूज कर रहा हूं। अगर आप एक एजुकेशनल ट्यूटोरियल बनाते हैं तो उसके लिए तो बहुत ही अच्छा, आप आसानी से एरिया है वो हाईलाइट कर सकते हो। अब देखिए साथियों, यहाँ पर एक ये पेड वर्जन है, ठीक है, ये फ्री नहीं है, पेड वर्जन है। हालांकि आप इसे फ्री में एक्टिवेट कर सकते हो और फ्री में एक्टिवेट करने के लिए साथियों आपको गूगल पे लिखना है Z D screen software licence की। जैसे आप यहां लिखोगे तो काफी सारे ऑप्शन आपको यहां मिल जाएंगे। हालांकि मैं आपको यहां शेयर नहीं कर सकता सिक्योरिटी रीजन के कारण, इसलिए आप जब गूगल पर सर्च करोगे इसके की के बारे में तो आपको आसानी से है वो की मिल जाएंगी। बिल्कुल बहुत सारी की है वो आपको यहां मिल जाएंगे। हालांकि ये पेड वर्जन है, आप इसे यूज कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये तो था ZD screen record, जिसकी मदद से मैं मेरे पीसी की जो स्क्रीन है फ्रेंड्स रिकॉर्ड करता हूं और शायद आप समझ गए होंगे। और काफी दिनों से काफी जो साथी बार बार बोल रहे थे कि सर आप कौन सा स्क्रीन रिकॉर्ड यूज कर रहे हो, तो साथियों आज मैंने आपको बता दिया है, आप यूज करो। अगर इसके अलावा आपको इसको यूज करना नहीं आता, कोई दिक्कत आती है तो वीडियो के नीचे कमेंट करें। चलिए साथियों चलते हैं वापस कैमरे की तरफ।
तो फ्रेंड्स जेड स्क्रीन रिकॉर्ड की मदद से हम हमारे पीसी या फिर लैपटॉप की स्क्रीन है वो आसानी से रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आप इस सॉफ्टवेयर को यूज करोगे और दो चार बार अपने पीसी की स्क्रीन रिकॉर्ड करोगे तो इसके बारे में आप आसानी से जान जाओगे कि अपन बेस्ट तरीके से अपने पीसी की स्क्रीन है वो कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। हालांकि इसको किस तरह से यूज किया जाता है इसके बारे में मैंने आपको बता दिया। तो साथियों मुझे यह बताना कि आज की ये जानकारी और वीडियो आपको कैसा लगा हो। अगर जानकारी और वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। जो साथी हमारे चैनल पे नए मेहमान हैं उनसे तो यार मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन है उसे जरूर दबा दीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन वो आपको मिलता रहे। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।